Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ। Full winter hair care routine की वीडियो शेयर करूँगी, जिसमें hair wash, towel drying, oiling, इसके अलावा जूड़ा, ये सभी मैं आपके साथ इसकी पूरी वीडियो शेयर करूँगी। तो गाइज़, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए गाइज़, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़, जैसे कि अब विंटर स्टार्ट है तो सबसे पहले तो वीक में एक बार मैं जशन को हेयर वॉश ज़रूर करवाती हूँ। समर में मैं दो बार हेयर वॉश करवाती हूँ, विंटर में मैं एक बार ही उसे हेयर वॉश करवाती हूँ। और हेयर वॉश के लिए आयुर हर्बल शैम्पू का ही यूज़ करती हूँ। समर एंड विंटर दोनों में मैं इसी शैम्पू का यूज़ करती हूँ। आपने काफ़ी टाइम से आप जशन की वीडियोज़ देख रहे हैं और आप सबको पता है कि मैं यही वाला शैम्पू यूज़ करती हूँ। मुझे इसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे लगे हैं, इससे ना तो जशन को हेयर फॉल होता है, ना ही ईचिंग, ना ही स्कैल्प इन्फेक्शन, ना ही डैंड्रफ, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। समर एंड विंटर दोनों में ही मैं ये वाला शैम्पू यूज़ करती हूँ। इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है। तो देखिए, लेदर बहुत ज़्यादा अच्छा करता है। जैसे कि विंटर है तो मैं थोड़ा सा गर्म पानी ही यूज़ कर रही हूँ। जशन के बालों की लेंथ आप देख सकते हैं कि उसके बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा लंबी है, बहुत लंबे उसके बाल हो रहे हैं, आगे से और भी ज़्यादा लंबे हो गए हैं उसके बाल। तो वीक में मैं उसे एक बार हेयर वॉश करवाती हूँ। सबसे पहले मैं उसे हेयर वॉश करवा रही हूँ, इसके बाद मुझे थोड़ी सी टावल ड्राइंग करनी है, फिर मैं उसके बालों को नेचुरली एयर ड्राई होने दूँगी। सारा शैम्पू आप देख सकते हैं कि बालों में से अच्छी तरह से निकल चुका है। उसके बाल इतने ज़्यादा हैवी हैं, इतने ज़्यादा उसके लंबे बाल हैं कि संभालने बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाते हैं। उसके बाल तो दिन भर दिन और ज़्यादा लंबे हो रहे हैं। तो गाइस, हेयर वॉश करने के बाद अब मैं उसके बालों पर टावल ड्राइंग कर रही हूँ। मैंने कोई भी कंडीशनर का यूज़ नहीं किया, जस्ट मैंने उसे हेयर वॉश करवाया है। और अब मैं थोड़ी सी ही टावल ड्राइंग कर रही हूँ ताकि जो पानी है ना वो बालों में से निकल जाए। इसके बाद मैं उसके बालों को नेचुरली एयर ड्राई होने दूंगी। किसी भी ड्रायर का मैं यूज़ नहीं करती हूँ, ना ही समर में ना ही विंटर में। कम से कम इसके बालों को सूखने में तीन घंटे लग जाते हैं। अभी उसके बाल बिल्कुल वेट हैं, आप देख सकते हैं उसके बिल्कुल लॉन्ग वेट हेयर। तो गाइस, हेयर वॉश करवाने के बाद और टावल ड्राइंग करवाने के बाद जशन छत पे चला जाता है और धूप में उसके बालों को मैं नेचुरली एयर ड्राई होने देती हूँ। बड़ी अच्छी तरह से उसके बाल धूप में सूख जाते हैं, बिल्कुल ड्राई हो जाते हैं। इसके बाद मुझे उसके बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग करनी है। जशन के बालों में तो इतना ज़्यादा मुझे ऑयल लगाना पड़ता है, एक तरह से हैवी हेयर ऑयलिंग ही मुझे उसके बालों पर करनी पड़ती है। तो आप जशन के बालों की लेंथ देख सकते हैं कि उसके बालों की लेंथ और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है।
कम से कम तीन घंटे तो उसके बालों को सूखने में लग ही जाते हैं। उसके बाद मैं उसके ऑयलिंग करूँगी, उसके जूड़ा करूँगी, उसे पटका वेयर करूँगी। रूटीन में जशन पटका वेयर करके ही रखता है। समर एंड विंटर दोनों में ही मैं कभी भी घर पर उसकी कोई भी हेयर स्टाइल नहीं करती हूँ, कोई भी मैं उसके पॉनीटेल ब्रेड कुछ भी नहीं करती हूँ। जस्ट मैं उसके पटका ब्रेड बनाकर जूड़ा करती हूँ और उसे पटका वेयर करती हूँ। तो देखिए इसी तरह से जशन अपने बालों को सुखाता है छत पे। धूप से उसके बाल बहुत ही अच्छी तरह से सूख जाते हैं और हमें बालों को नेचुरली ही सूखने देना चाहिए, ड्रायर का यूज़ नहीं करना चाहिए, उससे बाल बहुत ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं। तो देखिए गाइज़, अब जशन के बाल अच्छी तरह से सूख चुके हैं। अब मुझे उसके बालों पर ऑयलिंग करनी है। ऑयलिंग के लिए मैंने यहाँ पर आंवला ऑयल का यूज़ किया है, डाबर आंवला ऑयल का। बहुत ही अच्छा वाला ऑयल है। वैसे मैं मस्टर्ड ऑयल जशन के बालों पर यूज़ करती हूँ, बट इस बार मैंने आंवला ऑयल उसके बालों पर लगाया है। जशन के बालों में तो इतना ज़्यादा ऑयल लग जाता है कि ये छोटी सी बॉटल तो पूरी ही ख़त्म हो गई थी और वो भी मुझे कम लग रहा था ऑयल। उसके बाल मुझे बीच बीच में से ऐसे लग रहे थे कि ऑयलिंग की अभी और ज़्यादा ज़रूरत है। अच्छी तरह से मैं उसके बालों पर ऑयलिंग करती हूँ, मसाज करती हूँ, सभी टेंगल्स को रिमूव करना है, कॉम्बिंग करती हूँ। टेंगल्स रिमूव करने में तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाता है, आधा घंटा तो आराम से लग जाता है। आप उसके बालों में शाइन देख सकते हैं क्योंकि मैंने इतनी ज़्यादा ऑयलिंग उसके बालों में की है। ये सिर्फ आज के दिन ही है, कल या परसों ही ऐसा फील होगा कि जैसे कि उसके बालों में ऑयल मैंने लगाया ही नहीं है। तो देखिए लास्ट में मैं उसके जूड़ा करती हूँ। आप ज-, आप सबको जैसे पता है कि जशन एक सिख बॉय है, तो मैं उसे रूटीन में जूड़ा करके ही रखती हूँ। कभी मैंने, कभी भी ज़िंदगी में मैंने उसके बालों की कटिंग नहीं करवाई है, ट्रिमिंग नहीं की है, आज तक उसके बालों को कैंची टच नहीं की है। हर वक्त वो जूड़ा करके ही रखता है, पटका वेयर करके ही रखता है। तो गाइज़ अगर आपको जशन की ये रूटीन अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपके एक लाइक से हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है कि हम और भी अच्छी अच्छी वीडियोस बनाएं। प्लीज़ गाइज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। आप सब वीडियो देखते हैं बट लाइक नहीं करते हैं। तो आप जशन की ब्रेड देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा हैवी ब्रेड है उसकी, उसका जूड़ा भी इतना ज़्यादा हैवी होता है कि पटका वेयर करना भी मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह से जशन की विंटर में मैं बालों की केयर करती हूँ। बहुत अच्छी उसकी हेयर केयर रूटीन है, जिस वजह से उसके बाल काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी हैं। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए गाइज़ मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.